पर आवाज़ तो आएगी ना।
हेलो एवरीवन, राधे राधे, जय श्री राधे, जय श्री कृष्णा। तो हमारे आ गए हैं नए वाले लड्डू गोपाल जी। पहले मेरे पास थे छोटे गोपाल जी, अब हैं बड़े। और मेरी बेटी कर रही है प्राण स्थापना। तो जी वेलकम माय यूट्यूब चैनल, आप सभी का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। अगर आप नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि मेरी बेटी ने किस तरह से की। अगर कोई गलती हो तो प्लीज़ माफ़ करिएगा, बच्ची है। तो मेरी बेटी ने पहले चावल में कान्हा जी को दबाया, फिर उसके बाद फूलों में। अब मेरी बेटी दबा रही है आलू में। तो आलू फल में आ जाता है, तो हम फल में या आलू में दबा सकते हैं। तो फल इतने थे, इतने नहीं थे, तो अब विधि ने आलू में पूरे कान्हा जी को ढक दिया है। तो अब बस दस मिनट बाद फिर निकाल दिया है। तो प्राण स्थापना में काफ़ी टाइम लगता है और मन में एक अच्छी सी भावना हो तो अंदर से बहुत अच्छा लग रहा था, खुशी मिल रही थी। तो विधि ने अब बादाम लिए हैं, मेवा में भी एक बार करते हैं। और अब पंचामृत से हम नहला दिया है भगवान जी को, लड्डू गोपाल जी को पंचामृत बनाए और नहला दिया। अब विधि कर रही हैं, तौलिया से पूछ रही हैं कान्हा जी को। विधि अच्छे से, बहुत अच्छे से मतलब कान्हा जी की सेवा करती है। देखो मतलब जैसे छोटी है तो उसको अभी से ही मैंने सिखा दिया है। जैसे मेरी तबीयत ख़राब होती है तो वो आराम से गोपाल जी की सेवा कर लेती है। और हम आज ही लेके आए हैं शाम को ही लड्डू गोपाल, क्योंकि मेरे पास पहले थे, छोटे थे, तो वो ले गई है मेरी बहन जी, ले गई हैं उनको। बाल वगैरह हमने कपड़े पहना के अच्छे से कान्हा जी को सजा दिया। पूरी हो गई है इनकी प्राण स्थापना। अब हम अपने घर में इनको पंधारते हैं और फूलों की जो माला है वो भी पहना दी है। तो बहुत ही सुंदर लग रहे हैं मेरे लड्डू गोपाल, नज़र ना लग जाए, इतने सुंदर लग रहे हैं। और राधा जी को साइड में बिठाया और कान्हा जी को दोनों को एक साथ बिठा दिया है।
तो भोग भी लगा देते हैं साथ में, क्योंकि सबसे पहले भोग लगेगा, फिर उसके बाद आरती होगी। तो जैसे हमसे आती है उसी टाइप से हम लोग कर देते हैं। बस माँ बेटी ने अच्छे से कान्हा जी की प्राण स्थापना कर दी है। कई लोग पंडित को बुला के करते हैं तो इतना टाइम नहीं था हमारे पास, जिनसे हम लेके आए थे उन भैया से हमने पूछा तो उन्होंने बता दिया था कि आप खुद कर लेना, पंचामृत से ही नहलाते हैं। तो वो तो मैंने पंचामृत बना के कान्हा जी को नहला दिया, सब कर दिया। पहले हमने दबाया चावल में, फिर उसके बाद फूलों में, फिर दबाया फलों में, फिर मेवे में। तो बस सब नहला के सब काम हो गया है। अब आरती कर देते हैं। संध्या का टाइम हो गया है, संध्या आरती हो रही है इस टाइम, क्योंकि दोपहर में करते तो हम आरती वगैरह नहीं कर पाते। और ये नक्श बना रहा है वीडियो हिला हिला के, नक्श से कितना ही कहो फिर भी हिलाता है कैमरा, पता ना क्या करता है ये। देखो कितनी हिला रहा है वीडियो को, इतना हिल रही है। तो बस सब हो गई है। अब कान्हा जी से माफ़ी मांग लेते हैं, गलती क्षमा याचना।
अब हम ये निभा रहे हैं।
और अब भोले बाबा को और शालिग्राम को भी विधि पंचामृत से नहला रही है, क्योंकि भोले बाबा को भी हम लाए थे तो हमने पंचामृत नहीं किया था, परसों लाए थे शनिदेव से। तो जी बस भोले बाबा को भी नहला दिया है पंचामृत बनाकर। और अब नहला देंगे सादे पानी से। विधि को काफ़ी शौक़ है यही पूजा पाठ में, उसकी रुचि अच्छी है और बच्चे की रुचि होनी भी चाहिए। तो उसका मन होता है तो सारा कर देगी और मन नहीं होगा तो बिल्कुल कुछ नहीं करती है वो, चाहे आप कह कह के रह जाओ लेकिन मन होगा तभी करेगी। आज उसका मन तो, तो देख लीजिए आप, मन होता है तो कितने अच्छे से सब कुछ कर देती है वो।
बहुत अच्छे से करा था, मेरा तो मन ही लग गया जब कपड़े पहनाए कान्हा जी को।
बहुत ही खुश हुई विधि। पहले तो कह रही थी अच्छे नहीं हैं, इतने बड़े हैं, मेरे छोटे थे, लेकिन जैसे ही कान्हा जी को सजाया तो फिर तो इसका मन खुश हो गया और कान्हा जी पसंद आए। तो अब शालिग्राम और भोले बाबा को नहला के मंदिर में ले जा रही थी। मैंने कहा नहीं बाहर रखो, बाहर रखो। तो बस अब मेरा मंदिर लड्डू गोपाल से हो गया है, सुंदर दिखने लगा है। और हमारे जो लड्डू गोपाल जी हैं वो पधार गए हैं हमारे घर में, हमारे मंदिर में। तो भगवान हमेशा खुशियाँ दे। राधे राधे, मिलते हैं अगली वीडियो में।
जय श्री राधे।